दोस्तों, पल्सर बाइक के digital meter में एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है, उसका सॉल्यूशन भी बहुत आसानी से आप कर सकते हैं। प्रॉब्लम ये है कि इस मीटर में देख सकते हैं बैकलाइट नहीं जल रही है। बैकलाइट से मेरा मतलब है कि कोई भी light इसमें नहीं है, ना डिस्प्ले में है और ना यहाँ पर न्यूट्रल हेडलाइट कोई सी भी नहीं है। वो फॉल्ट आता है इस जगह से। आप देख सकते हैं इस जगह पे एक छोटा सा ट्रांजिस्टर लगा हुआ है एसएमडी वाला। इसकी दो पिनों के शॉर्ट करता हूँ तो light सारी की सारी जल गई है। अब यहाँ पर फॉल्ट आपको अभी समझ में आ गया होगा। तो ये फॉल्ट हमारा इस ट्रांजिस्टर से होता है और कभी-कभी जो डिस्प्ले की light होती है वो इस ट्रांजिस्टर से होता है, यानी कि दो ट्रांजिस्टर इसमें लगे हैं। यहाँ पर दोनों में से किसी एक में जब फॉल्ट आता है तो ये होता है। जब ये ट्रांजिस्टर हमारा ख़राब हो जाता है, जिसमें मैंने अभी शॉर्ट करा, ये देखिए उस ट्रांजिस्टर का नंबर भी आपको दिखा देता हूँ। जब ये ट्रांजिस्टर खराब हो जाता है तो समझ लीजिए सारी लाइट्स नहीं जलेंगी। ये देखिए ये ट्रांजिस्टर का नंबर है बी सी पी छप्पन। आप लोगों को अगर ये नंबर दिख गया तो वीडियो को लाइक कर देना, बताना कि हाँ नंबर इसका दिख गया। नीचे लाइन में बी सी पी छप्पन लिखा हुआ है। तो ये जो ट्रांजिस्टर है, इस ट्रांजिस्टर के खराब होने से पूरे मीटर में light नहीं आती है। ठीक है, ये वाला ट्रांजिस्टर है, इसको हम एसएमडी की हेल्प से रिप्लेस करते हैं। वीडियो इसलिए छोटी बना रहा हूँ कि यहाँ पर फॉल्ट भी इजी ही है, तो आप लोगों को ज़्यादा लंबे समय तक वीडियो नहीं देखनी पड़े, तो मैंने फटाक से बता दिया आपको। ये देखिए अब सारी लाइट्स जल रही हैं। ये देखिए वायरिंग मैं हटा के आपको दिखा रहा हूँ। देखिए इस तरीके से बैक light जल रही है, सारी लाइट्स में जल रही है। मैं जो कनेक्टर इस्तेमाल कर रहा हूँ उसमें सारे वायर्स मैंने अपने हिसाब से करे हुए। अगर आप भी इसकी वायरिंग सीखना चाहते हैं तो एक काम कीजिए, कमेंट बॉक्स में जो लिंक आपको मिल जाएगा उस पर जाकर क्लिक करके उस वीडियो को देख लीजिए, पूरी वायरिंग आपको सिखा दूंगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना। Thank you so much watching.